वैसे तो खड़ा होकर के पानी नहीं पीना चाहिए, लेकिन क्या बताएं, थोड़ी सी गला में सुखावट आने के कारण एक घुट लेना पड़ गया और जब तरावट आएगी तो काफ़ी एनर्जी मिलेगी। और मुझे लगता है कि ये आज के इस वीडियो में हम पूरा का पूरा ये जो सेकंड चैप्टर है ना आपकी केमिस्ट्री का, पूरा का पूरा वीडियो आपका इम्पोर्टेंट होने वाला है और पूरा ये सेकंड चैप्टर जो है ना इस वीडियो के माध्यम से समाप्त करने वाले हैं। तो चलिए बिना देर किए हम लोग इस सेशन की शुरुआत करते हैं। तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए वीडियो में। और फाइनली आज केमिस्ट्री के सेकंड चैप्टर आपके बीच हम लेकर के आ गए हैं। बीच में कुछ दिनों से वीडियो अपलोड नहीं हो रहे थे, बहुत सारे कॉजेज़ हो सकते हैं। अगर मैं कॉजेज़ बताऊं तो वीडियो लंबी हो सकती है, तो ऐसे मैं कहूँगा कि वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक देखना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मुद्दे को मैं समझाऊंगा जो आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए देखते हैं। चैप्टर का नाम है, देखिएगा, अम्ल क्षारक एवं लवण। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है मेरे भाई। अगर इसको बारीकी से समझने की कोशिश करेंगे ना तो इससे रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन अगर आता है ना तो छूटेगा नहीं। देखिए सबसे पहले सवाल बनता है कि अम्ल क्या है। अम्ल, ठीक है ना, एसिड, what is acid, अम्ल क्या है, बहुत बारीकी से समझना है। तो देखिए ऐसे तो हम लोग बच्चों वाली एक स्टेटमेंट दे देते हैं कि अम्ल जो स्वाद में खट्टा हो अम्ल कहते हैं, लेकिन थोड़ा सा टेंथ क्लास में आने के बाद इसके डिफिनेशन के स्टैंडर्ड बदल जाते हैं। हम कहेंगे कि अम्ल जो स्वाद में खट्टा हो और जो मतलब जलीय विलयन में, ठीक है ना, H plus ion मुक्त कर रहा हो। समझ में आ रहा है? जैसे कि जब हम H C L को जलीय विलयन के अंदर डालेंगे, सपोज मान लीजिए एक गिलास है, ठीक है ना, अगर इसमें हम H C L को डालते हैं तो ये क्या करेगा, H plus ion मुक्त करेगा। इससे डायरेक्ट पता चलेगा कि जो मैंने पदार्थ को डाला है वो स्वाद में क्या था, खट्टा था। तो ये हो गया आपका अम्ल का डिफिनेशन। अब बात करते हैं कि क्षारक क्या है। अच्छा देखिए, क्षारक और भस्म दोनों भले नाम अलग अलग है लेकिन दोनों का काम एक है। अगर कोई पूछे क्षारक किसे कहते हैं या भस्म किसे कहते हैं तो आप एक ही डिफिनेशन देते हो कि जो स्वाद में कड़वा हो, ठीक है ना। तो अब देखिए क्षारक जो स्वाद में कड़वा हो, लेकिन इसमें एक और स्टैंडर्ड डिफिनेशन जाएगा जो जलीय विलयन में O H ऋण आयन मुक्त कर रहा हो, ठीक है ना। जैसे कि हम जब एक ग्लास के अंदर अगर हम N A O H को डालते हैं, क्या करते हैं, N A O H के डालते हैं तो ये क्या करेगा, O H ऋण आयन मुक्त करेगा। इससे डायरेक्ट पता चलेगा कि ये जो है ना पदार्थ ये क्षारक है अर्थात भस्म है। अच्छा देखिए क्षारक की भी कुछ क्वालिटी होती है। जो क्षारक पानी में घुल जाए उसको क्षार कहते हैं, जो नहीं घुले वो नॉर्मली क्षारक ही है, ठीक है ना। तो देखिए क्षारक हो या क्षार हो, पानी में घुलने के बाद अगर घुल जाए तो वो क्षार हो गया, यानी पानी पानी में घुलनशील क्षारक को क्या कहते हैं? क्षार कहते हैं। तो अगर पानी में घुल जाए, मिल जाए, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? क्षार कहते हैं। अन्यथा वो अपने आप में वो क्षारक ही होते हैं और वो पानी में घुलने के बाद O H ऋण आयन मुक्त करते हैं। तो क्षार की भी डिफिनेशन यहाँ पर क्लियर हो गई। अब मैं जो डिफिनेशन दे रहा हूँ ना, बड़ा स्लो और धीरे धीरे दे रहा हूँ। अगर आपको लग रहा है कि मैं बहुत धीरे धीरे कह रहा हूँ, बोल रहा हूँ, तो थोड़ा सा यूट्यूब ने एक फंक्शन दिया, उस फंक्शन का भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, स्पीड को बढ़ा सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि मैं बहुत फास्ट बोल रहा हूँ तो थोड़ा और भी धीरे करके और आप इसे समझ सकते हैं। देखिएगा, बात आती है अगला कि ठीक है, अम्ल, क्षारक और लवण, ये तीनों तो बातें समझ में आ गई सर, लेकिन बताइए कि लवण किसे कहते हैं। तो मैं बता रहा हूँ, देखिए अम्ल और क्षार ये दोनों के अभिक्रिया के फलस्वरूप, ठीक है ना, जो प्राप्त होता है ना, जो उदासीन पदार्थ प्राप्त होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? लवण कहते हैं। तो देखिए अगर हम अम्ल को, ठीक है ना, अगर हम अम्ल को क्षार के साथ अभिक्रिया कराएं तो क्या बनेगा? लवण तथा जल बनता है, ठीक है ना। तो ये क्या हुआ, अम्ल और क्षार, मान के चलिए कि अगर अम्ल हो और एक तरफ क्षार हो, दोनों आपस में जब अभिक्रिया करेगा तो पदार्थ क्या बनेगा? उदासीन, अर्थात नमकीन बनेगा, ठीक है ना। तो लवण जो स्वाद में नमकीन होता है, अर्थात जो उदासीन होता है, जो अम्ल और क्षार की अभिक्रिया के फलस्वरूप बन रहा हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं? लवण कहते हैं। कितना सुंदर परिभाषा था जी, बहुत बेसिक कंसेप्ट। और ये मुझे लगता है कि अगर एक दो नंबर के लिए क्वेश्चन पूछता है तो आप इसे आंसर देने में चूकेंगे नहीं। अब बात आती है कि ठीक है सर, दुनिया में बहुत सारे ऐसे पदार्थ हैं जो स्वाद में खट्टे होते हैं, और ऐसे ऐसे पदार्थ हैं जो स्वाद में कड़वा भी होते हैं, और ऐसे ऐसे पदार्थ हैं जो स्वाद में नमकीन भी होते हैं। चलिए ये बात सही है। तो क्या दुनिया की जितनी भी पदार्थ हैं, क्या हम उसको चख करके उसके स्वाद के आधार पर, खट्टापन और कड़वापन के आधार पर क्या हम ये पता लगा पाएंगे क्या कि हाँ ये अम्ल है और क्षार है? क्या सारे पदार्थ को अपने जीभ के ऊपर टेस्ट लेना ये मतलब मुमकिन है क्या, ये मतलब संभव है क्या? तो हम कहेंगे कि नहीं। सपोज मान के चलिए कि कुछ ऐसे पदार्थ हैं जो स्वाद में खट्टा होते हैं, कड़वा होते हैं, लेकिन आप उसे चख कर उसका पूरा का पूरा ये पता नहीं लगा पाएंगे कि ये खट्टा है कि अम्ल है, क्योंकि कुछ ऐसे जहरीले पदार्थ होते हैं जो स्वाद में खट्टा होते हैं या कड़वा होते हैं, जो आपके ज़ुबान पर रखते ही आपकी ज़ुबान के साथ पूरे शरीर में इन्फेक्शन फैलने की घटना हो सकती है। तो इसलिए यहाँ पर हम कहेंगे कि यहाँ पर ज़रूरत पड़ती है ऐसे पदार्थ जिसके अंदर अम्ल हो या क्षार हो, इनके अंदर की अम्लीयता और क्षारीयता के गुण को पता लगाने के लिए वैज्ञानिक ने एक सूचक का निर्माण किया। क्या किया? सूचक का। तो अगर आपसे डिफिनेशन पूछा जाए कि सूचक किसे कहते हैं, तो आप कह सकते हैं कि किसी पदार्थ में मौजूद अम्ल या क्षार के गुणों को पता लगाने की जो मान के चलिए माध्यम होता है ना, उस माध्यम को हम लोग क्या कहते हैं, सूचक कहते हैं। क्या कहते हैं? सूचक कहते हैं, जिसको इंडिकेटर कहते हैं। अच्छा देखिए, सूचक को भी हम लोग दो हिस्सों में बांट सकते हैं। पहले का नाम है प्राकृतिक सूचक और दूसरे का नाम है मानव निर्मित सूचक। अच्छा, प्राकृतिक सूचक किसे कहते हैं और मानव निर्मित सूचक किसे कहते हैं, बस ये थोड़ा सा अगर डिफरेंट है और समझ लेना है। एक्चुअली क्या होता है ना कि प्राकृतिक सूचक जो होता है ना, वो प्राकृतिक ने खुद बनाया है। मतलब कि जो प्राकृतिक के द्वारा प्राप्त किया जा रहा हो उसे हम, ऐसे सूचक को हम प्राकृतिक सूचक कहते हैं। और ऐसे पदार्थ जो इंसानों ने बनाया है और किसी पदार्थ में मौजूद अम्लीयता और क्षारीयता के गुण को प्रदर्शित कर रहा हो और बता रहा हो और जिसे हम पता लगा रहे हो कि इस पदार्थ में अम्ल है और इस पदार्थ में क्षार है, तो जो मानव के द्वारा निर्मित किया गया हो, बनाया गया हो, तो ऐसे सूचक को हम क्या कहते हैं, मानव निर्मित सूचक कहते हैं। तो I hope कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया। तो फिर आप कहेंगे ठीक है सर, आपने तो ये बहुत अच्छा बोला, प्राकृतिक सूचक को हम समझ गए, तो प्राकृतिक सूचक के कुछ उदाहरण दे दीजिए ताकि ऑब्जेक्टिव में ऐसे सवाल पूछ दिया जाए कि निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक सूचक के एक उदाहरण है या निम्नलिखित में से कौन मानव निर्मित सूचक के एक उदाहरण है, तो हम वहाँ पर चूकेंगे नहीं। तो बिल्कुल मैं आपके साथ यहाँ पर पेश कर रहा हूँ पूरा का पूरा एग्जाम्पल। देखिए, लिटमस जो लीचेन पौधों से प्राप्त किए जाते हैं, जो ओरिजिनल में बैंगनी कलर के होते हैं, लेकिन अम्ल के साथ अभिक्रिया करते ही ये क्या हो जाते हैं, ये पूरी तरीके से लाल हो जाते हैं और क्षार के साथ अभिक्रिया करते ही ये नीला हो जाते हैं। लाल पत्ता गोभी हो सकता है, हल्दी हो सकता है, हाइड्रेंजिया हो सकता है, पेटूनिया हो सकता है, जेरानियम जैसे कई फूलों की पंखुड़ियाँ हो सकती हैं। बात समझ में आ रही है? अच्छा देखिए, प्राकृतिक सूचक में तो गंधीय सूचक भी आ सकते हैं, जैसे वेनिला, प्याज की गंध हो सकते हैं, ठीक है ना। इनकी गंध से ही, इनके मतलब गंध ही कुछ ऐसे आते हैं ना जो देखिएगा जब प्याज बड़े बड़े मतलब पैमाने पर जब भोजन तैयार किए जाते हैं और वहाँ पर जब सब्जियाँ बनते हैं या चिकन या बिरयानी वगैरह बनते हैं, तो सबसे पहले जब प्याज हम लोग उसको काटते हैं या छीलते हैं ना, तो उसमें से जो गंध निकलती है ना, जो आँखों में पड़ने के बाद, ठीक है ना, हमारे आँखों से जब वो जा कर के उसके गंध चिपकते हैं और आँखों से जो आंसू निकलते हैं ना, बहुत मतलब अजीब तरीके से मतलब है ना, मतलब फील होता है, जलन फील होती है ना, कहीं ना कहीं से इसे डायरेक्ट पता चलता है कि उस प्याज के अंदर कितनी अम्लीयता है, ठीक है ना। अम्लीयता जलन को पैदा करता है और यही जलन, ठीक है ना, से पता चलता है कि उसके अंदर अम्ल है। तो प्याज हो सकता है जो गंधों से मालूम चल जाता है कि वो उसके अंदर अम्ल है, वेनिला हो सकता है और भी लौंग वगैरह भी हो सकते हैं जिसके गंध से हम पता चल चल माने हम उसके गंध से पता लगा सकते हैं कि इसके अंदर अम्ल है कि क्षार है। ये बातें समझ में आ गई। तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, गंधीय सूचक। अच्छा, आपसे पूछ सकता है कि गंधीय सूचक किसे कहते हैं, तो ऐसा सूचक जिसका मतलब अम्लीयता और क्षारीयता का गुण उसके गंध से मालूम चल रहा उसे गंधीय सूचक कहते हैं। अब बात करते हैं कि ठीक है, तो मानव निर्मित सूचक के कौन कौन से एग्जाम्पल हो सकते हैं। तो देखिए, मानव निर्मित जो सूचक है ना, वो मिथाइल ऑरेंज होगा और फिनोफ्थेलिन होगा। मिथाइल ऑरेंज ओरिजिनल में अपना नारंगी कलर का होता है। कैसा? नारंगी कलर का।
और फिनोप्थलीन जो होता है ना वो रंगहीन होता है। अच्छा, इसको याद करने की ट्रिक भी मैंने सेट किया है और आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मिथाइल ऑरेंज अपने आप में नारंगी होता है, इसको पता लगाने के लिए कि अपने ओरिजिनल कलर में कैसा होता है, तो आप कहेंगे कि माने नारंगी, और नारंगी और ऑरेंज एक दूसरे के संपूरक वर्ड है, ठीक है ना। ऑरेंज कहिए या नारंगी कहिए, बात एक ही है। तो मिथाइल ऑरेंज अपने आप में नारंगी होते हैं और फिनोप्थिलीन अपने आप में रंगहीन होते हैं। जब ये बातें दिमाग में पूरी सेट हो जाती है तो यहाँ पर हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि सूचक जो मिथाइल ऑरेंज है और फिनोप्थिलीन है, जब अम्ल और क्षार के साथ अभिक्रिया करता है तो अपना रंग कैसे बदलता है और बदलने के बाद हम लोग कैसे डिसाइड करते हैं कि ये अम्ल है कि क्षार है। सुनिएगा, मिथाइल ऑरेंज जैसे ही अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है ना तो ये गुलाबी बन जाता है। क्या हो जाता है? गुलाबी बन जाता है। लेकिन जैसे ही ये मिथाइल ऑरेंज क्षार के साथ अभिक्रिया करता है ना तो ये पीला बन जाता है। अब आप कहेंगे सर गड़बड़ हो गया, मतलब कैसे दिमाग में रहेगा कि ये अम्ल के साथ अभिक्रिया करेगा तो गुलाबी और क्षार के साथ अभिक्रिया करेगा तो पीला। तो मैंने यहाँ पर एक ट्रिक लिखा है। क्या ट्रिक लिखा है कि मैं नारंगी अम्ल से गुलाबी और क्षार से पीला हो जाती हूँ, यानी कि मैं नारंगी हूँ जो अम्ल से अभिक्रिया करके गुलाबी हो जाती हूँ और क्षार से अभिक्रिया करके पीला। अच्छा, इसको दो चार बार, अच्छा सोचिए कि कोई गाना रिलीज होता है तो दो चार बार जब आप उसको जुबान पर ला लेते हो और गाते हो तो आपको याद हो जाता है। तो क्या इस गाने की बोल को, इस साइंस की बोल को आप याद नहीं कर सकते हैं? एक नंबर लेना है तो तो मैं नारंगी अम्ल से गुलाबी और क्षार से पीला हो जाती हूँ, यानी कि जब नारंगी होता है ना, मैं नारंगी यानी नारंगी देख रहे हैं ना, मैं क्या है नारंगी, तो यहाँ पर क्या हो गया आपका मिथाइल ऑरेंज, क्या हो गया मिथाइल ऑरेंज, मैं से मिथाइल ऑरेंज हो जाएगा, ठीक है ना, मैं से क्या हो जाएगा मिथाइल ऑरेंज, और अपने कलर में क्या हो जाती है नारंगी रहती है। तो मैं नारंगी, मैं से मिथाइल ऑरेंज और नारंगी से नारंगी कलर का हूँ। कब? जब ओरिजिनल कलर में हूँ। जब अम्ल से अभिक्रिया करती हूँ ना तो गुलाबी बन जाती हूँ। क्या बन जाती हूँ? गुलाबी बन जाती हूँ। और जब क्षार से मिलती हूँ ना तो मैं पीला हो जाती हूँ। कितना आसान है जी, ये बहुत ही आसान ट्रिक है। अब आइए फिनोफ्थलीन की बात करें तो फिनोफ्थलीन अपने ओरिजिनल कलर में रंगहीन और जैसे ही सॉरी अपने ओरिजिनल कलर में तो रंगहीन होती है, लेकिन अम्ल के साथ अभिक्रिया करने के बावजूद भी ये रंगहीन होती है, लेकिन क्षार से अभिक्रिया करती है तो गुलाबी बन जाती है। तो यहाँ पर देखो फिर फिर से फिनोफ्थलीन हो जाएगा और मैं अम्ल रंगहीन, यानी कि मैं अम्ल से रंगहीन हो जाती हूँ और क्षार से गुलाबी हो जाती हूँ, यानी कि जब वो अम्ल से अभिक्रिया करती है ना फिर फिर से फिनोफ्थलीन जब अम्ल से अभिक्रिया करती है तो क्या हो जाती है रंगहीन हो जाती है, यानी कि रंगहीन ही रह जाती है। जैसे पानी रंगहीन होता है तो उसी तरीके से ये रंगहीन यानी बिना रंग का हो जाए रहती है।
और उसके बाद जैसे ही क्षार के साथ इसकी मिलन होती है तो ये गुलाबी बन जाती है। ये ट्रिक अच्छा लगा तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइए कि सर मेरे को ये ट्रिक बहुत अच्छा लगा, बहुत प्यारा लगा। आगे इसी तरीके से आप वीडियो बनाते रहें ताकि हम लोग को साइंस का टेंशन ख़त्म हो जाए। अब आइए बात करते हैं कि ये बातें जब ख़त्म हो गई तो बात करते हैं आपके इसी चैप्टर में अगला जो टॉपिक दिया है वो बोला है कि पढ़ाइए बच्चों को कि अम्ल एवं क्षारक की प्रकृति या उसके रासायनिक गुणधर्म को। देखिए आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि आपसे यहाँ से भी ऑब्जेक्टिव पूछ लेता है। क्या पूछता है कि बताइए सबसे प्रबल अम्ल किसे कहते हैं। तो सबसे प्रबल अम्ल जो मानव द्वारा नहीं बल्कि प्राकृतिक ने बनाया है और हमारे आमाशय में मौजूद है, जिसको हाइड्रोक्लोरिक अम्ल कहते हैं, एच सी एल कहते हैं, H C L. H C L सबसे प्रबल अम्ल होता है। और बात करते हैं H two S O four sulphuric अम्ल, ठीक है ना, जो मानव निर्मित सबसे प्रबल अम्ल है। तो प्राकृतिक सबसे प्रबल अम्ल एच सी एल और मानव निर्मित सबसे प्रबल अम्ल H two S O four. उसके बाद से अगर किसी का नंबर आता है तो एच एन ओ थ्री को आता है, ठीक है ना। अब आइए बात करते हैं कि दुर्बल अम्ल क्या है, ठीक है ना। तो C H three C O O H, ठीक है ना। अच्छा, उसके बाद से लैक्टिक अम्ल हो सकता है, लैक्टिक अम्ल। अच्छा देखिए लैक्टिक अम्ल हमने आपको शॉर्ट्स वीडियो के माध्यम से और ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी पर मैं जब पढ़ा रहा था ना, तो डी एल एड एंट्रेंस की जब तैयारी करवा रहा था तो उसमें बताया था कि लैक्टिक अम्ल या ऑक्सैलिक अम्ल में कौन कौन से पदार्थ आते हैं जिसके अंदर लैक्टिक अम्ल पाया जाता है और ऑक्सैलिक अम्ल। बहुत ही अच्छे और शानदार ट्रिक के माध्यम से मैंने उसमें बताया है, लेकिन फिर भी मैं इस वीडियो में भी आपके बीच रखूँगा, आप टेंशन नहीं लीजिए। तो दुर्बल अम्ल क्या हो गया, लैक्टिक अम्ल। लैक्टिक अम्ल में दूध, दही वगैरह आ सकते हैं जिसमें बहुत ही माने दुर्बल अम्ल पाए जाते हैं। अम्लीयता का गुण जरूर होता है लेकिन बहुत कम, जो आपके लिए हानिकारक ज़्यादा नहीं होता है। ऑक्सैलिक अम्ल टमाटर, अमरूद वगैरह हो सकते हैं। अब आप कहेंगे कि सर ये आपको कैसे याद है, तो मैं बताऊंगा इसी चैप्टर में आपको ट्री के माध्यम से बताऊंगा कि ऑक्सैलिक अम्ल के अंतर्गत आए जाने वाले कितने भी फल और फ्रूट है जो कहीं ना कहीं से ऑक्सैलिक अम्ल के सोर्स हो सकते हैं और लैक्टिक अम्ल के सोर्स हो सकते हैं। अब बात करते हैं कि ठीक है, तो प्रबल अम्ल किसे कहते हैं। तो प्रबल अम्ल जो अपने आप में काफ़ी मजबूत होता है, सॉरी प्रबल क्षार किसे कहते हैं। तो प्रबल क्षार जो अपने आप में बहुत ही प्रबल क्षार होते हैं। तो प्रबल क्षार, तो मानव निर्मित प्रबल क्षार एन ओ एच हो गए और मानव निर्मित माने प्रबल क्षार क्षारक क्या हो सकते हैं, M G O H two. मैं I have your attention please, मैं ये कहना चाहता हूँ कि जिस तरीके से प्रबल अम्ल के बारे में आपने ज्ञान को अर्जित किया, यानी जो आपने हमसे ज्ञान लिया कि सबसे प्रबल अम्ल जो प्राकृतिक ने बनाया है वो एच सी एल है और मानव द्वारा बनाया गया सबसे प्रबल अम्ल H two S O four. उसी तरीके से सबसे प्रबल क्षारक जो प्राकृतिक ने बनाया है वो एन ए ओ एच है, ठीक है ना, सोडियम हाइड्रोक्साइड। लेकिन मानव द्वारा बनाया गया सबसे प्रबल क्षार M G O H two है, मिल्क ऑफ मैग्नेशिया। उसके बाद से तीसरे नंबर पर C A O H two आता है। अब आइए दुर्बल क्षारक की बात कर दें तो दुर्बल क्षारक में हो गया N H four O H. तो I hope कि यहाँ तक मैंने जो टॉपिक को समझाने की कोशिश की आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए यहाँ तक मैं जो समझा दिया, यहाँ तक आप ले लीजिए स्क्रीनशॉट और इसके बाद से फिर हम नेक्स्ट टॉपिक को बहुत ही बारीकी से समझ लेते हैं। तो लीजिए यहाँ तक स्क्रीनशॉट। तो चलिए बिना देर किए हम लोग नेक्स्ट टॉपिक जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो है अम्ल एवं क्षारक धातु के साथ कैसे अभिक्रिया करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि जब कभी अम्ल क्षार के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या होता है। मान के चलिए कि एक तरफ अम्ल है और दूसरी तरफ क्षार है, तो क्या होता है, तो बनता है लवण तथा जल। और कभी ये तो हो गया प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार, लेकिन दुर्बल अम्ल और प्रबल क्षार के साथ अभिक्रिया कराइए या दुर्बल अम्ल और दुर्बल क्षार के साथ अभिक्रिया कराइए तो भी लवण तथा जल बनेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हो गया क्या चीज़, ये हो गया आपका आपका अम्ल हो गया और ये हो गया आपका क्षार, यानी ये अम्ल और क्षार अभिक्रिया कर रहा है तो भी क्या बन रहा है, लवण तथा जल बन रहा है। यहाँ पर भी क्या हो गया, अम्ल और ये क्षार, ये भी आपस में अभिक्रिया कर रहा है तो क्या बन रहा है, लवण तथा जल। लेकिन जब भी कभी अभिक्रिया के फलस्वरूप, ठीक है ना, अगर अभिक्रिया के बाद लवण तथा जल बने तो समझ लेना कि वो एक प्रकार की उदासीनीकरण अभिक्रिया है। क्या है, एक प्रकार की उदासीनीकरण अभिक्रिया। अगर आपसे दो नंबर के लिए क्वेश्चन पूछ दे कि बताइए उदासीनीकरण अभिक्रिया किसे कहते हैं, तो आप क्या जवाब देंगे, बोलेंगे कि जब कभी अम्ल और क्षार अभिक्रिया करके लवण तथा जल का निर्माण करें तो लवण तथा जल बनने की प्रक्रिया, ठीक है ना, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। बहुत ही आसान है कि नहीं है। तो यहाँ देखिए, जब भी कभी अभिक्रिया के फलस्वरूप लवण तथा जल का निर्माण हो तो इस प्रकार की अभिक्रिया उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। अच्छा देखिए, अम्ल एवं क्षारक की पहचान कैसे करेंगे, बात आती है कि ठीक है, तो हम कैसे समझेंगे कि कौन सा कंपाउंड अम्ल है और कौन सा कंपाउंड क्षार है, तो उसको पहचानने के लिए एक बहुत ही अच्छा लॉजिक बता रहे हैं। देखिए, जब भी कभी देखिएगा कि अधातु अधातु के साथ अभिक्रिया होता है ना, तो हमेशा क्या होता है ना, प्रकृति में अम्लीय होता है, अम्लीय होता है। और जब भी कभी एक तरफ धातु और दूसरे तरफ अधातु हो तो ये प्रकृति में क्या होता है, यानी इसका टेस्ट कैसा होता है, वो होता है क्षारीय। क्या होता है, क्षारीय होता है। सपोज मान के चलिए कि कार्बन को ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कराया जाएगा तो कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा। ये इसका क्या है, ये कार्बन डाइऑक्साइड क्या है, अम्लीय है। अब देखिए यहाँ पर एच टू को एस ओ फोर के साथ अभिक्रिया कराओ तो बनेगा H two S O four. तो ये H two S O four क्या हो गया, सल्फ्यूरिक अम्ल, ये हो गया अम्लीय, ठीक है ना। H को Cl के साथ अभिक्रिया कराओ तो क्या बनेगा, एच सी एल बनेगा। ये क्या हो गया, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, अम्लीय हो गया। अच्छा, इसमें थोड़ा सा पहचानिए, अब यहाँ पर हो गया N A plus C L, sorry N A plus मान के चलिए ओ एच, अभिक्रिया कराया गया तो एन ए ओ एच बना, ठीक है ना। अच्छा, N A plus O two, चलिए यहाँ पर भी देखिए तो क्या बना, एन ए टू ओ, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए एक तरफ धातु दूसरी तरफ अधातु, एक तरफ धातु दूसरी तरफ अधातु बन रहा है जो कंपाउंड, ये क्या हो गया, क्षारीय हो गया। कैसे हो गया, तो ये ध्यान में रखिएगा, अगर किसी कंपाउंड में धातु और अधातु दोनों का कंपोजिशन दिखे, यानी एक साथ एक कंपाउंड का निर्माण दो कंपोजिशन के साथ मिलकर बने, तो इस प्रकार की कंपाउंड को हम क्षारीय प्रकृति के अंतर्गत रखते हैं। और ऐसे कंपाउंड जिसकी कंपोजिशन अधातु की कैटेगरी में आ रहा हो, यानी सिर्फ और सिर्फ अधातु, भले ही अलग अलग तत्वों से मिलकर बने हो और इसकी जाति किसी अधातु से बिलोंग कर रहा हो, तो समझ लेना कि वो अम्लीय है। जैसे कि हाइड्रोजन हो, चाहे सल्फर ले लो, चाहे ऑक्सीजन, ये तीनों अलग अलग तत्व हो सकते हैं, इनके अलग अलग माने नेचर हो सकते हैं, लेकिन ये आते हैं अधातु की कैटेगरी में, इसलिए ये क्या हो गए, ये अम्लीय हो गए। क्या हो गए, अम्लीय हो गए। कार्बन और ऑक्सीजन ये अधातु की कैटेगरी में आते हैं, इसलिए कार्बन और ऑक्सीजन से बनने वाले जो कंपाउंड है ये बनेंगे क्या चीज़, अम्लीय, ठीक है ना। तो इस तरीके से हाइड्रोजन और क्लोरीन को ले लीजिए, तो हाइड्रोजन भी अधातु और क्लोरीन भी अधातु, ये अधातु अधातु से बनने वाले क्या होते हैं, ये स्वाद में अम्लीय होते हैं। तो ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए। तो मुझे लगता है कि जो मैंने अम्ल एवं क्षारक की पहचान करने की विधि और विधान मैंने जो बताया आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए बिना देर किए हम लोग अगले टॉपिक को समझते हैं। प्रेक्षण के आधार पर विभिन्न प्रकार की अभिक्रिया हो रही है। क्या हो रही है, अलग अलग प्रैक्टिकल के तौर पर अलग अलग अभिक्रिया वैज्ञानिक ने कराया और हमने उस चीज़ को पढ़ने की कोशिश जो है ना, हम लोग जो पढ़ने की जो कोशिश कर रहे हैं, इससे हम लोग को भी काफ़ी मतलब नॉलेज मिलने वाला है। वैज्ञानिक ने परीक्षण के आधार पर यानी ऑब्जर्वेशन के आधार पर अलग अलग किस्मों से प्रक्रिया माने अभिक्रिया कराने की कोशिश किया और उससे बनने वाले उत्पाद को निहारने की कोशिश किया, उसका पुनरावलोकन करने की कोशिश किया, उसको देखा कि क्या हो रहा है। यानी कि एक तरफ धातु को रखा और दूसरे तरफ अम्ल को रखा, और जब धातु और अम्ल के साथ अभिक्रिया कराया तो बना लवण तथा हाइड्रोजन गैस। जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको टाइम बचाने के लिए मैंने पहले से ही लिख दिया, जैसे एक तरफ धातु के तौर पर हमने Na रख दिया, ठीक है ना, क्या रख दिया, Na। हम चाहते तो मैग्नीशियम भी रख सकते थे, हम चाहते तो अल्युमिनियम भी रख सकते थे, और दूसरे तरफ मैंने क्या रख दिया, अम्ल का एच सी एल रख दिया, ठीक है ना, क्या रख दिया, एच सी एल रख दिया। और दोनों को जब अभिक्रिया कराया तो N A C L के साथ अभिक्रिया कराया, अभिक्रिया हुआ और ये हाइड्रोजन को विस्थापित कर दिया। हालांकि विस्थापन अभिक्रिया में मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर देखिए N A क्या किया, हाइड्रोजन को विस्थापित कर दिया और क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करके N A C L बनाया और हाइड्रोजन विस्थापित हो गए, अर्थात वो हाइड्रोजन गैस के रूप में बाहर निकल गया। तो क्या बना, लवण तथा हाइड्रोजन गैस। ये बात सत्य हो गई, सत्य साबित हो गई। अब आइए, उन्होंने देखा कि चलो भाई एक बार धातु को ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कराते हैं। अक्सर जितने भी पीरियोडिक टेबल के अंदर माने धातु आते हैं ना, लगभग लगभग ऑक्सीजन के साथ बहुत ज़्यादा अभिक्रिया करते हैं। तो यहाँ देखिए धातु को जब ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कराया तो बना धात्विक ऑक्साइड, अर्थात सोडियम को ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कराया गया तो सोडियम ऑक्साइड बना। अच्छा बताइए तो कमेंट करके कि जो सोडियम को ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कराया, ये एन ए टू ओ जो बना है वो अम्ल है कि क्षार है? बताइए आप कमेंट में इस तरह लिखिए कि सर सोडियम को ऑक्सीजन के साथ जो अभिक्रिया कराया है ना, ये एन ए टू ओ क्षारीय है। क्या है? क्षारीय है, ऐसा आप लिखिएगा, ठीक है ना। अब सुनिए, धात्विक ऑक्साइड को अम्ल के साथ अभिक्रिया कराया, यानी ये जो धात्विक ऑक्साइड हुआ ना, इसको एक तरफ रखा और फिर अम्ल के साथ अभिक्रिया करा करके देखा कि इसको करके देखते हैं कि होता क्या है। तो जब धात्विक ऑक्साइड को यानी कि यानी धात्विक ऑक्साइड को हम एक और नाम से पुकार सकते हैं, क्या कह सकते हैं उसको? धात्विक ऑक्साइड को इसको क्या कह सकते हैं? क्षार कह सकते हैं। यानी कि फिर क्षार को अम्ल के साथ अभिक्रिया कराया, और आप शुरू से ही पढ़ते आ रहे हैं कि जब भी कभी क्षार और अम्ल आपस में अभिक्रिया करते हैं तो लवण तथा जल बनते हैं। तो लो यहाँ पर धात्विक ऑक्साइड को चाहे क्षार को, क्षार को अम्ल के साथ अभिक्रिया हुआ, लवण तथा जल बना। जैसे as for example sodium oxide को एच सी एल के साथ अभिक्रिया कराया गया तो एन ए सी एल और एच टू ओ का निर्माण हो गया। अब यहाँ पर देखिए अधातु की बात करते हैं, गौर कीजिएगा, अधातु है। अधातु में कोई भी ले सकते हैं जिसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन पाँच छः सात बचे और जिसकी वैलेंसी माने उसके हिसाब से आ, कितना एक दो तीन हो। तो खैर वैलेंसी के हिसाब से हम लोग धातु अधातु को नहीं छांटते हैं, उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन बाहरी कोश में बचे हुए इलेक्ट्रॉन पाँच छः सात बचे तो समझ लेना वो अधातु है। तो अधातु को अगर ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कराया जा रहा है तो क्या बन रहा है? अधात्विक ऑक्साइड बन रहा है। जैसे कि कार्बन और ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया हुई तो कार्बन डाइऑक्साइड बना, अर्थात ये अम्लीय बना। क्या बना? अम्लीय बना। अब आप बताइए ज़रा कि इस अम्ल को क्षार के साथ अभिक्रिया कराइए, चाहे इसी अम्लीय को अधात्विक ऑक्साइड कहिए, बात एक ही है। ये कार्बन और ऑक्सीजन अधात्विक ऑक्साइड बना कि नहीं बना? तो जब अधात्विक ऑक्साइड कह सकते हैं तो अम्लीय भी तो कह सकते हैं ना, अम्ल भी कह सकते हैं ना। तो फिर ये हो गया अपने आप में एक अम्ल, और फिर बात वही हो गया कि अम्ल को क्षार के साथ अभिक्रिया कराओगे तो लवण तथा जल बनेगा। और जब कार्बन डाइऑक्साइड को सी ए ओ एच टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड हो गया अधात्विक ऑक्साइड और ये हो गया सी ए ओ एच टू, जब आपस में अभिक्रिया करता है तो C A C O three बनता है यानी कैल्शियम कार्बोनेट बनता है और हाइड्रोजन ऑक्साइड बनता है, बोले तो जल बनता है। अच्छा देखिए अब यहाँ पर है धातु कार्बोनेट को, धातु कार्बोनेट समझ रहे हैं ना, सोडियम कार्बोनेट, यानी कि आ, सोडियम कार्बोनेट हो सकता है या L two C O three या फिर मतलब किसी भी यहाँ पर एक मतलब तत्व जो अपने आप में धातु का मतलब गुण रखता हो यहाँ रख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए धातु कार्बोनेट को यानी कि सोडियम कार्बोनेट, हमने सोडियम को लिया है, धातु कार्बोनेट को अम्ल के साथ अभिक्रिया कराने पर क्या बनता है? तो अच्छा एक बात बताइए, मैंने आपसे शुरू से ही मतलब हम बताते आ रहे हैं कि जब भी कभी किसी कंपाउंड में धातु और अधातु दोनों का कंपोजिशन जब दिखे ना तो समझ लेना कि वो क्षारीय है, और जब क्षारीय है तो अम्ल के साथ अभिक्रिया कराया जाएगा तो फिर बात तो वही हो रहा है ना। यहाँ पर देखिए N A two C O three, यहाँ पर सोडियम है, गौर से देखिए, और ये सी ओ थ्री, तो सी ओ थ्री कार्बन और ऑक्सीजन क्या है, भले नामुआ अलग अलग है लेकिन आता तो है अधातु की कैटेगरी में। जब अधातु की कैटेगरी में आ रहा है तो समझ लेना कि धातु और अधातु मिलकर बनने वाले जो कंपाउंड होते हैं ना वो अपने आप में नेचर से क्या होते हैं, क्षारीय होते हैं। और जब क्षार को अम्ल के साथ अभिक्रिया कराएगा एच सी एल से तो क्या बनेगा, यहाँ देखिए लवण तथा जल और उसके अधिकता के कारण कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी निकल रहा है। देखिए N A two C O three को एच सी एल के साथ अभिक्रिया कराया जा रहा है, यानी डबल डिस्प्लेसमेंट कराया जा रहा है, यानी यहाँ दो से अधिक तत्वों से बने यौगिक है और यहाँ पर सिर्फ दो ही किस्म के तत्व यहाँ पर समाहित हैं। तो यहाँ पर एच सी एल को N A two C O three के साथ अभिक्रिया कराया जा रहा है तो एन ए सी एल बन रहा है, यानी ये एन ए सी एल के साथ अभिक्रिया करके एन ए सी एल बना दिया और ये एच टू ओ के साथ अभिक्रिया करके एच टू ओ बना दिया, फिर इसमें का सी ओ निकल करके सी ओ टू इधर बाहर निकल गया गैस के रूप में। यानी कि जब भी N A two C O three H C L के साथ अभिक्रिया किया तो यहाँ पर क्या बना, एन ए सी एल लवण तथा जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैस। अब देखिए, अब वैज्ञानिकों ने देखा कि चलो एक बार धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट के यानी सोडियम बाइकार्बोनेट को अम्ल के साथ अभिक्रिया कराने से क्या होता है, थोड़ा इसको भी देखो। देखो वो लोग भी बहुत ज़्यादा जो है ना माने विभिन्न प्रकार के माने अलग अलग प्रकार की अभिक्रिया को करा करके और पूरा के पूरा जो है ना निचोड़ने की कोशिश किया, पूरा के पूरा जो है ना खंगालने की कोशिश किया कि इसकी इसके साथ अभिक्रिया कराने से क्या हो रहा है, अभिक्रिया हो रहा है कि नहीं हो रहा है, अगर हो भी रहा है तो क्या बन रहा है। ये सारी चीज़ें करके वैज्ञानिकों ने देखने की कोशिश किया, परखने की कोशिश किया, जो आज हम किताबों से ज्ञान अर्जित करके हम लोग भी चाहें तो अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अभिक्रिया के फलस्वरूप बने उत्पादों को देख सकते हैं लेबोरेटरी के अंदर, ठीक है ना। तो धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट को अम्ल के साथ जब अभिक्रिया कराया गया तो क्या बना, लवण तथा जल बना प्लस कार्बन डाइऑक्साइड बना। जैसे कि सोडियम बाइकार्बोनेट को एच सी एल के साथ अभिक्रिया कराया गया तो क्या बना, एन ए सी एल लवण तथा जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैस। तो अब चलिए इसके आगे वाले टॉपिक को भी बहुत ही अच्छे ढंग से समझ लेते हैं। तो चलिए बिना देर के हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को भी समझ लेते हैं। नेक्स्ट टॉपिक काफ़ी आसान है, पी एच स्केल। मतलब आपकी बुक में जो अगला टॉपिक है वो है क्या, पी एच स्केल। अच्छा, पी एच स्केल की ज़रूरत क्यों पड़ती है? देखिए पी एच स्केल बोले तो पोटेंस ऑफ हाइड्रोजन, यानी कि P से पोटेंस या पोटेंसी कह सकते हैं और H से हाइड्रोजन, यानी जिसमें हाइड्रोजन की पोटेंसी या उसकी मतलब औकात को जाना जाता है उसे हम लोग पी एच स्केल कहते हैं।
P for potence या पोटेंसी कहिए, और पोटेंसी का मतलब होता है अवकात, यानी उसके अंदर की असर को जानना। और किसके अंदर की, माने अगर कोई घोल विलयन है तो मतलब उसके अंदर के हाइड्रोजन से हम लोग क्या कर लेते हैं, पता लगा लेते हैं कि उसके अंदर कितनी अम्लीयता है और कितनी क्षारीयता है। अब देखिए ये है आपका पी एच स्केल, जिसकी मतलब मतलब जीरो से लेकर चौदह तक के बीच में इसकी काउंट किए जाते हैं। मान के चलिए कि जीरो से लेकर के सात तक, यानी जीरो से लेकर सात तक और सात से लेकर के चौदह तक, इसको दो भागों में बांट दें तो जीरो से लेकर सात तक के बीच में जितने भी नंबर आएंगे, मतलब जो भी संख्या आएंगे, जीरो आ जाए, जीरो पॉइंट वन आ जाए, या जीरो पॉइंट टू आ जाए, फाइव आ जाए, वन आ जाए, वन पॉइंट टू आ जाए, टू आ जाए, टू पॉइंट थ्री आ जाए, या सेवन के बिफोर जितना भी अंक आ रहे हैं, यानी जितने भी वैल्यू आ रहे हैं, तो समझ लेना कि ये अम्ल है। क्या है? अम्ल है। और सात से लेकर के चौदह के बीच में, यानी सात से ऊपर और चौदह से नीचे, यानी सात और चौदह के बीच में आए जाने वाले जितने भी वैल्यू होते हैं ना, पी एच मान जो भी आएंगे वो आपका क्या होते हैं, टेस्ट में क्षारीय होते हैं, यानी कि उसका गुण कैसा होता है, क्षारीय होता है। फिर से समझिए, देखिए P for potence, H for hydrogen, potence of hydrogen, और इससे हम लोग क्या करते हैं, किसी पदार्थ में मौजूद अम्लीयता और क्षारीयता का गुण का पता लगाते हैं पी एच स्केल के माध्यम से। इसीलिए इसको निर्मित किया गया ताकि हम लोग आसानी से किसी पदार्थ में मौजूद अम्लीय और क्षारीय के गुण को पता लगा सकें। देखिए मान के चलिए कि आपको ऑब्जेक्टिव किस तरीके से पूछता है। आपसे पूछ सकता है कि मान के चलिए कि सात से नीचे अगर है, जिसका पी एच मान सात से कम हो, वो अम्ल है कि क्षार है, तो आप क्या बोलेंगे, अम्ल है। अगर जिसका पी एच मान सात से ऊपर हो तो उसको हम क्या कहेंगे, क्षार है। और जिसका पी एच मान सात हो तो क्या कहेंगे, माने मान के चलिए कि सात हो यानी बीच में आ जाए तो वो क्या कहेंगे, उदासीन कहेंगे। ठीक है ना। तो यहाँ पर समझिएगा, अगर इस तरीके का ऑब्जेक्टिव हो सकता है, या आपसे पूछ सकता है कि हमारे आमाशय में जो जठर रस है यानी एच सी एल है, उसका पी एच मान कितना है, या मान के चलिए कि एन ए ओ एच का पी एच मान पूछ सकता है, M G O H two milk of magnesia का पूछ सकता है, शुद्ध जल का पूछ सकता है और रक्त का पूछ सकता है, नींबू का रस का। जो इंपॉर्टेंट है वो मैं पी एच मान के तहत लिख दिया हूँ, बाकी और भी अगर एडिशनल याद कर लेते तो आपके लिए बहुत अच्छा है। यहाँ पर सुनिएगा, अब यहाँ पर जो है ना जठर रस, सबसे पहले बात आती है कि जठर रस का पी एच मान कितना होता है, तो ये याद कर लीजिएगा वन पॉइंट टू होता है। उसके बाद से पूछ सकता है कि नींबू के रस का पी एच मान कितना होता है, तो आप कहेंगे टू पॉइंट टू होता है। ठीक है ना। तो ये क्या है, टू पॉइंट टू हो या वन पॉइंट टू हो, ये सात के नीचे है कि नहीं है, तो ये समझ लेना कि ये अम्लीय होते हैं। उसके बाद से शुद्ध जल का पी एच मान कितना होता है, तो सात होता है। रक्त का पी एच मान कितना होता है, सेवन पॉइंट फोर होता है। और जो शुद्ध जल होता है ना वो सात होता है, ये पूरी तरीके से उदासीन होते हैं, ठीक है ना, ना अम्लीय होते हैं ना क्षारीय होते हैं। रक्त का पी एच मान सेवन पॉइंट फोर मतलब ये सेवन से कम नहीं है, सेवन से थोड़ा सा ज़्यादा है, मतलब ये मान के चल के चलिए कि थोड़ा सा क्षारीय है, अम्लीय नहीं है और अम्ल के करीब भी है, इतना मान के चलिए, ठीक है ना। उसके बाद से एन ए ओ एच यानी प्रबल क्षार की बात करें तो इसका पूरा का पूरा पी एच मान चौदह, यानी जिसका पी एच मान जीरो आ जाए तो समझ लेना कि वो बहुत ही हार्ड और बहुत ही प्रबल अम्ल है, और जिसका पी एच मान चौदह आ जाए समझ लेना कि ये बहुत ही ज़्यादा क्षारीय है। M G O H T की बात करें तो इसका पी एच मान दस होता है। मिल्क ऑफ मैग्नेशिया जो एंटासिड बनाने के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं। बहुत सारे लोगों के पेट में जब दिक्कतें आ जाती है, पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनने लगते हैं और एसिडिटी के शिकार हो जाते हैं ना, तो इसी M G O H two का घोल तैयार करके उस पेशेंट को दिया जाता है, जिसे आप थोड़ी देर पहले यही पढ़ रहे थे कि जब प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार आपस में अभिक्रिया करते हैं तो लवण तथा जल बनते हैं, अर्थात वो अभिक्रिया के फलस्वरूप एक उदासीनीकरण अभिक्रिया का निर्माण होता है और वो पूरी तरीके से अम्ल क्षार के और क्षार के अम्ल को असर को काट देता है। तो यहाँ पर देखिए M G O H two का पी एच मान कितना होता है, दस होता है, ये याद रखिएगा। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात है जो यहाँ पर मैं लिख दिया हूँ, अगर पी एच मान फाइव पॉइंट सिक्स से कम हुआ तो अम्लीय वर्षा होगी, यानी जो बारिश होती है ना उसका भी पी एच मान होता है, ठीक है ना। अगर उसका पी एच मान फाइव पॉइंट सिक्स हो गया तो हम कहते हैं कि अम्लीय वर्षा हो गई, ठीक है ना। अब ये वैज्ञानिक पता लगा करके बताते हैं कि किस दिन अम्लीय वर्षा हुई और किस दिन नहीं हुई, ठीक है ना। अच्छा देखिए, पेट का पी एच मान बढ़ने पर एंटासिड का प्रयोग। अब आप कहेंगे सर पी एच मान बढ़ने पर तो वो क्षारीय हो जाएगा। नहीं मेरे भाई, आप सेंस को समझिए। पेट का पी एच मान बढ़ने पर, यानी कि अगर आपके अंदर एसिडिटी है और एसिडिटी बढ़ रही है, इसका मतलब कि पी एच मान घट रहा है, और जब पी एच मान घट रहा है तो आपकी एसिडिटी बढ़ रही है, तो उस समय आप क्या करते हैं, एंटासिड का प्रयोग करते हैं। एंटासिड बोले तो ये एक ऐसा एंटासिड लिक्विड घोल होता है जो आपके अम्लीयता की असर को काटता है। पेट में बहुत ज़्यादा अम्लीयता बन जाने के कारण आपको क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, क्षार की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि होता क्या ना कि नींबू भले ही अपने आप में अम्लीयता का गुण रखता है, लेकिन पेट में जाने के बाद ये क्षारीयता का गुण दिखाने लगता है। तो खैर नींबू का बात छोड़िए, इनो वगैरह आप मार्केट से खरीद कर उसको चाटने की कोशिश कीजिएगा, देखिएगा वो स्वाद में कड़वा लगते हैं, मतलब उसका टेस्ट ही कड़वा होता है। जब आप उसको पानी में घोल करके पीते हो ना तो पेट में बहुत ज़्यादा अम्लीयता का गुण दिखने लगता है, बहुत ज़्यादा खट्टी खट्टी डकारें आने लगती है, पेट में बहुत ज़्यादा एसिड बनने लगता है ना। तो आप क्या करते हैं, इनो का घोल बना करके, माने पानी में डाल करके, ठीक है ना, और उसको क्या करते हो, पीते हो। जब पीते हो ना तो पाँच मिनट के बाद आपके अंदर की एसिडिटी ठंडा हो जाती है, यानी आपकी बढ़ती हुई एसिडिटी कम हो जाती है और आप नॉर्मल और बहुत ही कंफर्टेबल फील करने लगते हो। तो यहाँ पर समझिए, ये जो एंटासिड होता है ना, ये मिल्क ऑफ मैग्नेशिया का घोल होता है, जो कि ये क्या होता है, मिल्क ऑफ मैग्नेशिया क्षारीय होता है और जब अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है तो आप थोड़ी देर पहले यही पढ़ रहे थे कि जब अम्ल और क्षार आपस में अभिक्रिया करता है तो क्या होता है, लवण तथा जल, यानी उदासीन हो जाता है मामला।
ठीक है ना। तो यहाँ पर एंटासिड का आप प्रयोग जान लीजिए कि पी एच मान बढ़ने पर, यानी कि आपका पी एच मान बढ़ना मतलब कि वो क्षारीय में नहीं जाता है, पी एच मान बढ़ना मतलब कि आपका एसिडिटी बढ़ना, और आपका एसिडिटी बढ़ने का तात्पर्य यह है कि साथ जो जठर रस है वन पॉइंट टू इससे भी कम हो जाता है, जिसके कारण काफ़ी पी एच मान बढ़ जाता है। और कहने का पी एच मान बढ़ना मतलब यहाँ पर सात माने वन पॉइंट टू से भी कम होना, यानी आपका एसिडिटी बढ़ जाता है, जिसके कारण आप क्या करते हैं, आप क्षारीय घोल या कोई क्षारीय पदार्थ खाते हैं तो आपका पेट का एसिडिटी कम हो जाता है। मुंह के पी एच मान फाइव पॉइंट फाइव होता है, से उससे कम होने पर दंत क्षय होने लगता है। अच्छा, कैल्शियम फास्फेट से बना हुआ जो हमारा दांत होता है ना, इसके ऊपर जो ऊपरी परत होता है इनेमल, उसके ऊपर जब पी एच मान फाइव पॉइंट फाइव से कम हो जाता है ना, तो वो क्या करता है ना, पूरी तरीके से एक लेयर बन जाता है और दांत को सड़ाने का काम करना शुरू कर देता है, और उसी को हम लोग कहते हैं दंत क्षय, ठीक है ना। हमारी जो दांत होती है ना, उसके ऊपर जो पल्प कैविटी होती है, सबसे पहले वहां से सड़ना शुरू होता है। तो कुल मिला जुला करके उसको हम लोग दंत क्षय कहते हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, जरा सुनिएगा। शुक्र शुक्र ग्रह है, ठीक है ना, जिसको वेनस इंग्लिश में कहते हैं, वायुमंडल, ठीक है ना, शुक्र पर जो वायुमंडल है अगर वो H two S O four के मोटे श्वेत एवं पीले बादलों से बना है, ठीक है ना, किससे, H two S O four. और मैंने थोड़ी देर पहले H two S O four के बारे में भी चर्चा किया था आपके साथ। तो मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर एक है, ठीक है ना, और क्वेश्चन नंबर एक करके उसका आप आंसर दीजिएगा यस नो में। शुक्र का वायुमंडल यानी H two S O four, यानी उसका जो वायुमंडल है ना, वो सल्फ्यूरिक अम्ल के मोटे श्वेत एवं पीले बादलों से बना है। क्या, H two S O four. और आपको बताना है कि H two S O four कितना खतरनाक है और कितना बढ़िया है, ठीक है ना। मोटे श्वेत एवं पीले बादलों से बना है। क्या आपको लगता है कि इस पर जीवन संभव है? आप क्वेश्चन नंबर एक लिख करके लिखिएगा यस या नो, ठीक है ना, ये आपके साथ में क्वेश्चन शेयर करना। अच्छा, अब आगे जो टॉपिक दिया हुआ है वो भी बड़ी आराम से समझ लीजिए और बहुत ही ट्रिक के साथ, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, सुनिए ध्यान से। कुछ प्राकृतिक अम्ल, जैसे कि प्राकृतिक ये स्रोत हम लिख देते हैं, प्राकृतिक स्रोत है और ये अम्ल है, ठीक है ना, सुनिएगा ध्यान से। सिरका है, सिरका, ठीक है ना, तो सिरका का अगर बात करें कि सिरका में जो एसिटिक अम्ल पाया जाता है, इसको हम याद कैसे करेंगे? नींबू और नारंगी में सिट्रिक अम्ल पाया जाता है, इसको कैसे याद करेंगे? टमाटर एवं अमरूद में ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है, इसको कैसे याद करेंगे? दूध दही में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, कैसे याद करेंगे? चींटी और नेटल के डंक में, तो आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछता है, बताइए चींटी के डंक या दूध या दही में, या मान के चलिए टमाटर और अमरूद में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो आप कैसे बताएंगे, ज़रा बताइए। तो तो इसके लिए तो कुछ तो लॉजिक और ट्रिक होना चाहिए ना। तो फाइनली हम आपके बीच बहुत ही ज़बरदस्त लॉजिक और ट्रिक मैं आपको बताऊंगा जो कि पूरा का पूरा याद आपको हो जाएगा। सुनिएगा ध्यान से। प्राकृतिक स्रोत सिरका की बात करें तो यहाँ पर थोड़ा सा सेंस लगाइए, सिर पर टीका लगा दीजिए, सिर पर टीका लगा दीजिए। यार सिर पर टीका लगाना मतलब सिर से सिरका और टिक से एसिटिक अम्ल, याद हो गया कि नहीं याद हो गया? अब सुनिए, यहाँ पे देखिए नानी ने ट्रिक बताई, नानी ने ट्रिक बताई, ना से नारंगी नी से नींबू, ना से नारंगी और नी से नींबू। नानी ने ट्रिक बताई, ए, नानी ने ट्रिक बताई, तो ना से नारंगी और नी से नींबू, तो नानी से हो गया नारंगी और नींबू, और ट्रिक से हो गया सिट्रिक अम्ल। तो नारंगी और नींबू में क्या पाया जाता है? सिट्रिक अम्ल। अब आइए टमाटर और अमरूद, टमाटर और अमरूद को जाली के अंदर रख दो, नहीं तो सड़ जाएगा। जाली में रखोगे ना तो हवा पानी लगेगा, थोड़ा सा बढ़िया से उसका अच्छा वायुमंडल में रहेगा ना, तो टमाटर और अमरूद खराब नहीं होगा। तो टमाटर और अमरूद को क्या कर दो, जाली में रख दो। टमाटर और अमरूद को किस में रख दो, जाली में। इसको आप कहिए ना, थोड़ा सा नया लग रहा है ना, आप इसको रिपीट कीजिए, देखिए आपको याद हो जाएगा। टमाटर और अमरूद को जाली में रख दो, नानी ने ट्रिक बताई, ठीक है ना। सिर पर टीका लगाओ, देख रहा हूँ ना मैं अभी कह रहा हूँ तो डायरेक्ट याद हो जा रहा है। सिर पर टीका लगाना यानी कि सिरका में एसिटिक अम्ल पाया जाता है। नानी ने ट्रिक बताई मतलब नारंगी और नींबू में क्या पाया जाता है, सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। टमाटर और अमरूद को माने जाली में रख दो, जाली से ऑक्जेलिक अम्ल हो जाएगा। ऑक्जेलिक अम्ल में क्या होता है, टमाटर और अमरूद, यानी टमाटर और अमरूद में क्या पाया जाता है, ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है। अब आइए दूध और दही को, दूध और दही को ऊपर लटका के रख दो, नहीं तो बिल्ली जो है ना दूध को पी जाएगी, दही को खराब कर सकती है, ठीक है ना। तो दूध और दही को ऊपर लटका के रख दो। दूध और दही को लटका कर रखने से डायरेक्ट सेंस क्या आ रहा है, दूध और दही को लटकाना मतलब लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। चिट्टी और नेटल के डंग, चिट्टी और नेटल जो भी है ना, ये भी चींटियां, इसको फॉर्म के अंदर रख दो ताकि इधर उधर जाए नहीं, नहीं तो लोगों को परेशान करेगी। तो फॉर्म के अंदर रखोगे तो फॉर्मिक अम्ल हो जाएगा, और इसको एक और नाम से जानते हैं जिसको कहते हैं मेथेनोइक अम्ल। तो बातें आपको समझ में आ गई होगी। अच्छा लगा ना ये ट्रिक? अगर अच्छा लगा तो आप कमेंट कीजिएगा, सर बहुत अच्छा ट्रिक लगा, ठीक है ना। अब सुनिए अगला आपका टॉपिक है क्लोर क्षार प्रक्रिया, बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है। सुनिएगा ध्यान से, क्लोर क्षार प्रक्रिया इसका नाम क्यों पड़ा? N A O H के जलीय विलयन में, N A O H के जलीय विलयन में, सुनिएगा ध्यान से, क्या N A O H के जलीय विलयन में, और वो जलीय विलयन कैसा होना चाहिए, सुनिएगा, लवण तथा जल होना चाहिए, ठीक है ना। अब क्या होना चाहिए, लवण तथा जल होना चाहिए। यहां पर सुनिए, N A O H के जलीय विलयन में, सुनिएगा ध्यान से, N A O H किसको कहते हैं, प्रबल क्षार को कहते हैं। N A O H और उसके जलीय विलयन में, और जलीय विलयन में क्या होना चाहिए, लवण तथा जल होना चाहिए, से विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है। प्रवाहित करने पर यह वियोजित होकर N A O H एवं क्लोरीन गैस उत्पन्न करता है, ठीक है ना। इसी को हम क्या कहते हैं, क्लोर क्षार प्रक्रिया कहते हैं। यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड के जलीय विलयन में, ठीक है ना, क्या करते हैं, लवण तथा जल, माने सोडियम हाइड्रोक्साइड के जलीय विलयन में लवण तथा जल हो से विद्युत धारा जब प्रवाहित करते हैं तो यह वियोजित होकर के क्या हो जाता है, N A O H एवं क्लोरीन गैस उत्पन्न करता है। जैसे कि देखिए N A C L है और एच टू ओ है, ठीक है ना।
यहाँ पर अगर डिफिनेशन बढ़िया से नहीं क्लियर हुआ ना तो मैं जब समझा रहा हूँ तो समझिएगा। एक्चुअली क्या है ना कि ये N A C L है, क्या है, N A C L है और ये एच टू ओ है। एक टब के अंदर मैंने क्या कर दिया, नमक पानी का घोल रख दिया। समझिएगा ध्यान से, एक टब है और उस टब में मैंने क्या किया, नमक पानी को एक साथ मिला करके घोल तैयार किया। और घोल जब तैयार किया तो क्या हुआ, मैंने दो रड डाला, क्या किया, दो नर्म लोहा डाला और मैंने क्या कर दिया, एक को बना दिया एनोड और दूसरे को बना दिया कैथोड। एनोड को कहते हैं पॉजिटिव चार्ज और कैथोड को कहते हैं निगेटिव चार्ज। अब मान के चलिए उसमें हमने क्या किया, N A C L और एच टू ओ का घोल तैयार किया और मैंने क्या किया, विद्युत धारा प्रवाहित किया। और विद्युत धारा को हम लोग डेल्टा या त्रिभुज से दिखाते हैं मैथमेटिक्स की भाषा में। सुनिएगा, N A C L और एच टू ओ मैंने जब एक साथ मिलाया तो अभिक्रिया के फलस्वरूप N A C L और एच टू ओ को इस तरीके से हम लोग दिखाएंगे। तो मान के चलिए N A C L माने लवण तथा जल आपस में मैंने घोल तैयार किया और इसमें मैंने दो रड डाला। चलिए मैंने डाल दिया। जब मैंने डाला तो यहाँ से देखिए एक हो गया एनोड और दूसरे हो गया कैथोड, यानी जो लोहा मैंने डाला, जो रड मैंने डाला, उसके दो सिरे निकाल करके आपस में एक किसी सोर्स ऑफ एनी इलेक्ट्रिसिटी माने किसी विद्युत से मैंने सोर्स लेकर के उसको जोड़ने की कोशिश किया। जब मैंने विद्युत धारा प्रवाह किया तो इसके अंदर हलचल मची। क्या हुआ, खलबली मची। अब इसके अंदर ना इतना हलचल मची और खलबली मची कि N A C L N A और सी एल में टूट गया, एच टू ओ हाइड्रोजन और O H में टूट गया, समझ रहे हैं ना। और जब ये टूटा तो जानते हैं क्या हुआ, ये Na और O H अलग हो गए, H plus C L अलग हो गए हैं, देख रहे हैं ना। माने सब अलग अलग जो तत्व समाहित होकर के एक कंपाउंड का निर्माण किया था, जैसे N A C L या एच टू ओ, ये सब अलग अलग टूटने लगे क्योंकि इसके अंदर हम विद्युत धारा प्रवाहित किए। जब विद्युत धारा प्रवाहित किए ना तो क्या हुआ, एनोड पर चला गया क्या चीज़, क्लोरीन। एनोड पर क्लोरीन क्यों नहीं जाएगा, क्योंकि एनोड एक पॉजिटिव चार्ज है और पॉजिटिव पर निगेटिव ही आ सकता है। एक बात याद रखिएगा, मेल फीमेल का जोड़ा ही बहुत अच्छा से चलता है, गर्म ठंडा एक साथ बढ़िया से रख सकते हैं, लेकिन दोनों गर्म आदमी को यानी बोले तो दोनों पॉजिटिव चार्ज को एक साथ नहीं रख सकते हैं। जैसे कि दो मर्द अगर किसी रास्ते को तय कर रहे हैं, सपोज मान के चलिए कहीं से कहीं जाना है, मान के चलिए दस किलोमीटर की दूरी तय कर रहे हैं और दो मेल व्यक्ति बैठ करके माने ट्रांसपोर्टिंग कर रहे हैं, यानी कि जा रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह यात्रा कर रहे हैं, तो उनको मन नहीं लगेगा। लेकिन बगल में एक लड़की रहेगी या एक औरत रहेगी तो उससे हंसते खेलते बात करते या तरह तरह की बात करते हुए बड़ा आराम से वो सफ़र तय हो जाएगा। तो सोचिए मेल और फीमेल बोले तो प्लस और माइनस का रिश्ता बड़ा खास होता है। तो इसलिए एनोड पर कौन आ जाएंगे, जो Cl पर ऋण आयन है ना, तो Cl छटक करके किस पर आ जाएंगे, एनोड पर आ जाएंगे। और कैथोड पर क्या आ जाएंगे, H plus, क्योंकि कैथोड क्या है, C minus है, यानी कि निगेटिव चार्ज, और इस पर प्लस वाले आ जाएंगे, ठीक है ना। तो कैथोड पर कौन आ गए, एच टू गैस, और क्लोरीन पर कौन, क्लोरीन एनोड पर आ गए। अच्छा, बाकी बचे हुए जो थे ना N A O H, वो ऑलरेडी उसी में रह गए। किस में रह गए, इस पानी के अंदर ही रह गए। सुनिएगा ध्यान से, पानी के अंदर कौन रह गए? N A O H रह गए, N A O H रह गए, ये पानी के अंदर रह गए। और ये क्लोरीन कहाँ चले गए जरा बताइए तो? एनोड पर चले गए। और ये H plus जो था, ये H plus छटक कर कैथोड पर चले गए। क्यों चले गए? क्योंकि कैथोड माइनस यानी बोले तो ऋण आयन था, कैथोड के अपना जो सिर था, वो जो उसके पोल था, वो उसका जो ध्रुव था, वो क्या बनाया गया था? कैथोड का ऋण आयन बनाया गया था। और एनोड को हम लोग प्लस यानी पॉजिटिव के नाम से जानते हैं। तो एनोड पर कौन जाएगा? आपका जाहिर सी बात है कि क्लोरीन जाएगा। अब देखिए, अब ये जो तीन चीज़ें तैयार हुई, मैंने बोलो तो कैथोड पर हाइड्रोजन गैस चले गए और एनोड पर एनोड पर कौन चला गया? क्लोरीन गैस चला गया। अब ज़रा बताइए कि बाकी बचे हुए जो N A O H है, क्या है? N A O H है, ये N A O H का क्या हुआ, यानी इस घोल विलयन का अब क्या हुआ? तो तीनों का अलग अलग दशाओं में इसका इस्तेमाल होता है। यूज ऑफ मैंने लिख दिया हूँ, आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछेगा। देखिएगा सी एल टू यानी गैस जो कहाँ पर है, आपको क्लोरीन गैस ये एनोड पर जाकर के उपस्थित है। एच टू गैस कहाँ पर है बताइए? कैथोड पर है। और N A O H उसी पानी के अंदर मौजूद है, यानी N A O H का घोल भी तैयार हो गया। यानी तीन प्रोडक्ट तैयार हुआ, किसके फलस्वरूप? तो N A C L H two O ये दोनों घोल जो तैयार किया गया, जब विद्युत धारा प्रवाहित की गई तो N A O H और सी एल टू और एच टू गैस का निर्माण हो गया। यानी कि जब N A C L को एच टू ओ के साथ घोल विलयन तैयार करके जब उसमें विद्युत धारा प्रवाहित किया गया तो क्या बना? N A O H बना, यानी प्रबल क्षार बना, क्लोरीन गैस बना और एच टू हाइड्रोजन गैस, यानी तीन प्रोडक्ट तैयार हो गए। तीन प्रोडक्ट को अलग अलग दशाओं में इसके इस्तेमाल किए जाते हैं। पहला कि जल की स्वच्छता के लिए क्लोरीन गैस का इस्तेमाल किया जाता है, यानी अगर जल में थोड़ी बहुत गंदगी है तो क्लोरीन गैस का इस्तेमाल कर लो। दूसरा स्विमिंग पूल में, यानी मान के चलिए कि जो हम लोग रोज़ नहाते हैं, अब मान के चलिए कि अपना दूसरा और भी बहुत सारे लोग जाते हैं नहाने के लिए, तो उसकी मैल जो है ना, मैल से वो पानी गंदा हो जाता है। तो जब पानी गंदा हो जाएगा तो ज़रा सोचिए आप ही कि क्या वो स्विमिंग पूल में क्लोरीन गैस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ताकि वो पानी ठीक ठाक कर दिया जाए। P V C polyvinyl chloride के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं, रोगाणुनाशक के लिए किए जाते हैं, सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है और कीटनाशक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। हाइड्रोजन गैस की बात करें तो ये ईंधन के लिए और खाद के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, खाद के लिए अमोनिया के रूप में। और N A O H की बात करें तो N A O H को धातु में लगे जंग या ग्रीस को हटाने के लिए, साबुन तथा अपमार्जक कागज़ बनाने के लिए और कहीं ना कहीं से कृत्रिम फाइबर। देखिए लाइट आ रहा है जा रहा है, इस पर आपको फोकस नहीं करना है, बस ये ध्यान में रखना है ना कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ ना ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बाबू काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भले आप इसको हल्का में ले रहे होंगे बट यही चीज़ आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। सुनिएगा क्या चीज़, तो सी एल टू यानी गैस का जो कहाँ गया था, एनोड पर गया था, ठीक है ना। एनोड पर जो सी एल टू गया वो उसकी कहाँ पर इस्तेमाल किया गया, जल की स्वच्छता, स्विमिंग पूल, पी वी सी, रोगाणुनाशक, सी एफ सी, कीटनाशक के रूप में। एच टू गैस का निर्माण ईंधन के लिए, खाद के लिए अमोनिया के रूप में, और एन ए ओ एच का धातु के ग्रीस हटाने और साबुन तथा अपमार्जन और कागज बनाने और कृत्रिम फाइबर के रूप में। तो यहाँ तक था आपका पूरा का पूरा ये जितना भी टॉपिक वो। अब चलिए कुछ और टॉपिक हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसी चैप्टर का है, तो चलिए बिना देर किए उसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो चलिए बिना देर किए हम लोग नेक्स्ट टॉपिक, वो भी इस चैप्टर का सबसे लास्ट टॉपिक और काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आपको बता दें कि ये जो मैं लिखा हूँ ना आपके, ये भले ही लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का, लेकिन यकीन मानिए तो इसी से सबसे ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपसे पूछ लेगा कि बताइए धोवन सोडा या फिर उसका नाम बदल करके वॉशिंग सोडा, यानी कि वॉशिंग सोडा कहिए या धोवन सोडा कहिए, पूछेगा कि इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है। या ये भी पूछ सकता है कि निम्नलिखित में से कौन एक धोवन सोडा या वॉशिंग सोडा का रासायनिक सूत्र है, ठीक है ना। ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको तो आप स्किप मत कीजिए क्योंकि इसमें प्रत्येक माने जो है ना पदार्थ के रासायनिक सूत्र के साथ हम लॉजिक के साथ आपको याद कराने वाले हैं, ठीक है ना। सुनिए, वॉशिंग सोडा या धोवन सोडा पूछ देगा कि निम्नलिखित में से कौन वॉशिंग सोडा या धोवन सोडा का रासायनिक सूत्र है, या धोवन सोडा और रासायनिक सॉरी धोवन सोडा या वॉशिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होगा, ये भी पूछ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सोडियम कार्बोनेट आप याद रखिएगा, क्या करना है, सोडियम कार्बोनेट। अगर नहीं तो वहां पर टेन एच टू ओ यानी दस बाल्टी पानी, समझ रहे हैं, एच टू ओ मतलब पानी, तो दस बाल्टी पानी से आपको याद आ जाना चाहिए धोवन सोडा। क्या, दस बाल्टी पानी से याद आ जाना चाहिए धोवन सोडा या वॉशिंग सोडा और सोडियम कार्बोनेट। तो टेन एच टू ओ मतलब जब ऑप्शन में रहेगा तो कुछ इससे तो हिंट्स मिल ही सकता है कि हाँ धोवन सोडा का रासायनिक सूत्र Abadat Sir ने बताया था कि हाँ दस बाल्टी पानी से धोवन सोडा का याद आ जाएगा। अब यहाँ देखिए बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा यानी अब यहाँ पर देखिएगा कि सोडियम बाइकार्बोनेट यानी बाई बीच में रहेगा, यानी कि हाइड्रोजन बीच में रहेगा, सोडियम पहले और कार्बोनेट बाद में, समझ रहे हैं ना। तो यहाँ देखिए सोडियम पहले और कार्बोनेट बाद में और बीच में बाई रहेगा, तो बाई से आपको याद हो जाना चाहिए बेकिंग, बाई से क्या याद हो जाना चाहिए बेकिंग, तो बाई से बेकिंग सोडा यानी सोडियम बाइकार्बोनेट से बेकिंग सोडा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए विरंजक चूर्ण कहिए या ब्लीचिंग पाउडर कहिए, देखिए ये जो आ, चेहरे पर लगाने के तौर पर जो इस्तेमाल किया जाता है ना, तो चेहरा गोल होता है कि नहीं होता है, तो इस तरीके से गोल होता है ना, तो यहाँ पर गोल का मुँह वाला, बस आपको याद रखना है कि गोल मुंह वाला जो दिखाई देगा ना बीच में गोल मुंह, ठीक है ना, यही लॉजिक लगाना है। गोल का मुंह से याद आ जाना चाहिए C A O C L two, यानी बीच में ओ रहेगा यानी गोल मुंह रहेगा, तो समझ जाना कि विरंजक चूर्ण और ब्लीचिंग पाउडर का ये बात एक ही है। विरंजक चूर्ण या ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र होता है C A O C L two यानी कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, या फिर इसको ऐसे भी होता है, देखिएगा इसको ऐसे भी रासायनिक सूत्र लिखता है सी ए, ठीक है ना, और ब्रैकेट के अंदर ओ सी एल और फिर से सी एल, ठीक है ना, तो ऐसे भी लिखा रहता है, या कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड लिखा रहता है। तो गोल का मुंह से क्या याद रहेगा, विरंजक चूर्ण, ठीक है ना, और बाई से ब्लीचिंग सॉरी बेकिंग सोडा, ठीक है ना, और दस बाल्टी पानी से क्या याद रहेगा, धोवन सोडा। फिर से देखिए दिमाग लगाइए, दस बाल्टी पानी से, ठीक है, धोवन सोडा या वॉशिंग सोडा, और बाई से बेकिंग सोडा, ठीक है ना, यहाँ पर सोडियम बाइकार्बोनेट, और विरंजक चूर्ण से गोल का मुंह वाला क्या हो जाएगा आपका, ये ब्लीचिंग पाउडर या विरंजक चूर्ण। प्लास्टर ऑफ पेरिस में आ जाइए, plaster of Paris C S O four into two H two, bracket में सी एस ओ फोर आएगा तो two S into H two हो जाएगा, या C S O four half H two अगर ब्रैकेट से बाहर निकलता है तो इस तरीके से भी देता है। अच्छा, C S O four half H two O पूरा लॉजिक के साथ आपको यही याद करना है, प्लास्टर ऑफ पेरिस जब तक हाफ है तब तक सी एस ओ फोर का हाफ एच टू ओ क्या हो जाएगा, प्लास्टर ऑफ पेरिस, यानी ये पाउडर के फॉर्म में। लेकिन ये जटिल और कठोर तब हो जाएगा जब इसमें थोड़ी सी पानी की मात्रा मिला जाए, यानी जिप्सम बन जाएगा और C S O four two H two O. अच्छा, प्लास्टर ऑफ पेरिस का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का इस्तेमाल माने मान के चलिए कि कहीं कोई जा रहा है, भगवान ना करे कि ऐसा हो, बट अगर if by any cases अगर उसकी मान के चलिए कि एक्सीडेंट हो जाती है और कहीं फ्रैक्चर हो जाता है, हाथ पांव टूट जाता है, तो वहाँ पर उसके मरम्मत के लिए या फिर उसके हड्डी को जोड़ने के लिए, ठीक है ना, प्लास्टर ऑफ पेरिस का निर्माण सॉरी प्लास्टर ऑफ पेरिस का यहाँ पर लेपन करके यानी थोड़ी सी पानी मिला करके जिप्सम का इस्तेमाल किया जाता है। और वो रियली में पाउडर फॉर्म में जब होता है तो वो कब किस तरह होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस के फॉर्म में होता है, और उसका रासायनिक सूत्र C S O four half H two O. लेकिन जैसे ही थोड़ी सी पानी मिला दी जाती है ना तो वो बन जाता है जिप्सम, और जिसका रासायनिक सूत्र होता है C S O four two H two O. अच्छा देखिए, कास्टिक सोडा ये कोई कष्ट देने वाला सोडा नहीं है। कास्टिक सोडा मतलब ये आपके कष्ट को मिटाने वाला सोडा है, ठीक है ना, जिसको कहते हैं प्रबल क्षार या एन ए ओ एच कहते हैं, ठीक है ना। तो कास्टिक सोडा ये आपकी कोई कष्ट मिटाने वाला है, ना कि कोई कष्ट देने वाला है। तो एन ए ओ एच से आपको याद होना चाहिए, प्रबल क्षार, सोडियम हाइड्रोक्साइड, कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र है। अच्छा देखिए, सबसे जो इंपॉर्टेंट है, इसमें से तो हर हाल में एगो पूछ ही देता है, इसमें से इसको टिक कर लीजिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होता है। देखिएगा, नीला कशिश का या हरा कशिश का या श्वेत कशिश का, ये तीनों में से एक कोई ऑब्जेक्टिव के तौर पर पूछ देता है। तूतिया का रासायनिक सूत्र बोल देगा या नीला कशिश का बोलेगा, या हरा कशिश कहेगा, या उसका नाम बदल करके हरा थोथा लिखेगा, श्वेत कशिश या उजला थोथा कहेगा। अच्छा देखिए, तूतिया का रासायनिक सूत्र कहिए या नीला कशिश का, इसका होता है C U S O four five H two O. अच्छा आपको याद क्या करना है कि अगर कॉपर है तो समझ लेना तूतिया का रासायनिक सूत्र है, नीला कशिश है। अगर फेरस है यानी आयरन लोहा है तो समझ लेना कि हरा कशिश होगा, और जिंक है तो समझ लेना कि उजला होगा यानी श्वेत कशिश हो जाएगा। और बाकी five H two O, seven H two और सेवन एच टू ये याद कर लीजिएगा उसके साथ। अब बात करते हैं चूना जल या बुझा हुआ चूना, यानी जो चूना बुझ गया है उसमें पानी की मात्रा रहेगी, अर्थात C A O H two calcium hydroxide बोले तो C A O H two, ठीक है ना, चूना जल या बुझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र है।
कली चूना की बात करें तो बिना बुझा हुआ कहिए या कली चूना कहिए, यानी वो है चूना जो बिना बुझा हुआ है, यानी कि अभी जिंदा है, तो समझिए तो कैल्शियम ऑक्साइड होता है सी ए ओ, ठीक है ना। उसके बाद से बात करेंगे चूना पत्थर का, तो चूना पत्थर कहिए या तेरे संग जीना और तेरे संग मरना यानी संगमरमर का कहिए तो सी ए सी ओ थ्री, देखिएगा सी ए और सी ओ थ्री एक आ, आ, मतलब समझिए तो मेल फीमेल की तरह दिख रहा है, ठीक है ना, हस्बैंड वाइफ की तरह दिख रहा है, तो इसे भी आप याद कर लीजिएगा सी ए सी ओ थ्री ये चूना पत्थर का या संगमरमर का है। तो I hope कि ये जो चैप्टर बहुत ही अच्छे ढंग से मैं आपको समझाने की कोशिश किया, मुझे लगता है कि इतने कम समय में इस चैप्टर को मैंने जो समझाने की कोशिश किया आपके ऊपर कोई बहुत ज़्यादा बोझ फील भी नहीं हो रहा होगा। बड़े ही रिलैक्स के साथ इस चैप्टर को आप आसानी से समझ गए होंगे, और समझ गए होंगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा ताकि ये वीडियो दोस्तों तक पहुंचे और वो दोस्त आपका इस वीडियो का फ़ायदा उठा सके। ये कंटेंट काफ़ी प्रभावशाली है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने सारे टॉपिक को टच करने की कोशिश किया और आपको टच कराने की कोशिश किया। मुझे लगता है कि ये वीडियो काफ़ी पावरफुल है। अगर ये आपको भी लग रहा है कि ये वीडियो काफ़ी पावरफुल है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि this video is very powerful, ठीक है ना। और आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो ये भी जरूर लिखिएगा कि this video is very important for exam, ठीक है ना, या बोर्ड एग्जाम, जो भी अदरक लहसुन प्याज जो भी लिखना है आप कमेंट में जरूर लिखिएगा। अपने प्यारा प्यारा बात को जरूर कमेंट में लिखिए, कमेंट बॉक्स को खाली नहीं छोड़ना है। और हाँ, मैं फिर से कहना चाहूँगा, I would like to repeat this sentence again and again कि आप इस वीडियो को अपने तक नहीं बल्कि दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। व्हाट्सएप चलाते होंगे तो व्हाट्सएप पर जरूर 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 इसको स्टेटस लगा दीजिएगा एक गुरुदक्षिणा के रूप में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।